नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, हम बात कर रहे हैं भगवान सूर्य को प्लेन वाटर यानी सादा जल कभी भी अर्पित नहीं करनी चाहिए। हाँ, कुछ विशेष परिस्थितियों में आप अर्पित कर सकते हैं, पर जनरली आप जो आम दिनों में पूजा करते हैं उसमें आपको प्लेन वाटर भगवान सूर्य को नहीं अर्पित करनी है। दोस्तों, जब भी आप भगवान सूर्य को अर्पित करते हैं जल, तो उसमें आपको कुछ डालना है। सबसे पहला बात यह है कि आप जब भी उन्हें अर्पित करें जल, तांबे का लोटा का यूज करें। अगर नहीं है तो पीतल का भी लोटा चलेगा, स्टील का भी चलेगा, लेकिन संभव हो तो तांबे के लोटे से ही उन्हें जल अर्पित कीजिए। भगवान सूर्य, जिन्हें कि हम प्राण कहते हैं, पिता कहते हैं, इस धरती का, इस ब्रह्मांड के साक्षात जो देवता हैं वो सूर्य हैं। सूर्य ही हमें पोषित करते हैं, हमें पालते हैं, हमें जो भी मिलता है इस पृथ्वी पर ऊर्जा, वो सूर्य से ही मिलता है। सूर्य ही हमें बनाए हैं और सूर्य ही हमें ख़त्म करेंगे। तो सूर्य हमें को हम ज्योतिष में पिता का स्थान दिए हैं। हमारे ज्योतिष शास्त्र में सूर्य को पिता का स्थान प्राप्त है। अगर आपका सूर्य कुंडली में मजबूत होता है तो क्या होता है, आपको करीब करीब 22-23 साल की उम्र में ही आपको कहते हैं सरकार से लाभ मिलता है। यानी कि बहुत छोटे ही उम्र में आपने पढ़ाई की और आपकी नौकरी हो गई, या फिर कोई ऐसा हुआ कि आपको सरकार के द्वारा सम्मान मिला। तो ये सूर्य जीवन में मान सम्मान, धन, सुख, संपत्ति देते हैं और इन्हें प्रबल करना सबसे ज़रूरी है हर व्यक्तियों के लिए। आप कुछ करें या ना करें, पर भगवान सूर्य को एक लोटा जल तो आप अर्पित कर ही सकते हैं। और उसमें भी आपको बहुत लोग क्या करते हैं, गंगा स्नान किए, हाथ अंजूरी में जल भर के उन्हें अर्पित कर दिए। कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर आप घर में करते हैं, आपके पास टाइम है, तो एक लोटा तो जल अर्पित करना है, पर उसमें आपको रोली, कुमकुम जिसे कहते हैं, पैकेट में आता है, आप एक लेके रख लीजिए। एक चुटकी आपको डालना है कुमकुम जल में और थोड़ा सा कुमकुम आपको लोटे के किनारे में भी लगा लीजिए, क्योंकि ज़्यादा तो आप जल में डालेंगे नहीं। तो हम आपको बतलाएंगे कि करना क्या है। ये जो कुमकुम है ना, ये आपको तमाम तरह के मुसीबतों से बचाएगा और मान सम्मान, यश, धन भी दिलाएगा। साथ ही साथ आपको एक और कार्य करना है। अगर आपके लिए संभव है तो गुड़हल का पुष्प, लाल गुड़हल का पुष्प मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, यह भगवान सूर्य को बहुत पसंद है। दूसरी बात, अगर आपके पास गुड़हल का फूल नहीं है तो आप लाल गुलाब की पंखुड़ी भी जल में डाल के भगवान सूर्य को अर्पित कर सकते हैं। एक दो पंखुड़ी डाल दें, काम चल जाएगा।
वो भी नहीं है तो गेंदा का फूल जो बहुत आम है, आप मैरून टाइप में आता है गेंदा, आप ले आइए और दो चार पंखुड़ी उसमें डाल दीजिए। हाँ तो हम बात कर रहे थे ये जो आपने लोटे में कुमकुम डाला है, इसका क्या करें? जब आप भगवान सूर्य को जल अर्पित करते हैं तो ऑफिशियली आप थोड़ा सा उसमें एक चुटकी डाल रहे हैं कुमकुम तो लोटे के किनारे में तो लगेगा नहीं, इसलिए आप थोड़ा सा लोटे के किनारे में लगा ही लें पहले से। अब भगवान सूर्य को आप पुष्प सहित जल अर्पित कीजिए। और ये जो लोटे के किनारे में कुमकुम लगा हुआ है रोली, इसे आप खुद को इस रोली से तिलक कीजिए। आप देखिएगा लोग आपको सलाम ठोकेंगे, आते जाते आपको प्रणाम करेंगे, आपकी इज्जत बढ़ जाएगी। इससे सूर्य मजबूत होता है और सूर्य का मजबूत होने का मतलब ही है कि अब आपकी समाज में इज्जत बढ़ गई। दोस्तों ये तो हो गई। अब हम बात करें अगर सूर्य को तो आपने मजबूत कर लिया, अब मंगल। मंगल जो हमें भूमि, भवन, तमाम जमीन जायदाद हमें मंगल ही देता है। अब सूर्य के साथ हम मंगल को भी मजबूत कर लें तो फिर मान सम्मान यश के साथ हमें बहुत सारे ज़मीन जायदाद, आलीशान बिल्डिंग, बहुत कुछ आपको मिल सकता है। तो इसके लिए क्या करेंगे, आपने जल दिया भगवान सूर्य को, वहीं पर खड़े होकर हनुमान चालीसा का पाठ कर लें। अगर वहाँ पे खड़ा होकर करना संभव नहीं है तो अपने घर में अंदर आ जाएं, पूजा स्थान में बैठ के भी कर सकते हैं। एक बार हनुमान चालीसा का पाठ आपको भूमि भवन का मालिक बना देगा। आपकी कुंडली में भले ही योग नहीं है, पर इस उपाय से आपको अपना मकान, अपना भूमि, अपना प्लॉट, हर चीज़ की प्राप्ति होगी। इसके साथ ही आप चाहें तो गायत्री मंत्र का पाठ भी कर सकते हैं। गायत्री मंत्र का पाठ करने से क्या होता है, ये मंत्र अपने आप में सिद्ध है। दुनिया में जितने भी मंत्र है, सबसे ज़्यादा पावरफुल मंत्र है गायत्री मंत्र। ये शरीर को अंदर से भाग्यवान बना देता है, आपका शरीर ही भाग्यवान हो जाएगा। अब आप समझ लीजिए कि आपके ग्रह तो खुद ब खुद भाग्यवान आपको, आपके अनुकूल तो होने ही हैं। जब आप ही भाग्यवान हो गए तो आपके ग्रह की क्या मजाल कि आपको हानि पहुंचा दे। आपको दुनिया में अपना पहचान बनाने से कोई नहीं रोक सकता है। ज़्यादा नहीं, कम से कम ग्यारह, इक्कीस, चौबीस बार आप गायत्री मंत्र का पाठ जरूर करें। अपने बच्चों को भी सिखाएं कि वो गायत्री मंत्र का पाठ करें, हनुमान चालीसा पाठ करें। हनुमान चालीसा पढ़ने से आपके बच्चे चोट चपेट दुर्घटनाओं से सुरक्षित बने रहेंगे और गायत्री मंत्र का पाठ करने से उनको पढ़ाई में भी मन लगेगा और डिसीजन लेने की जो क्षमता है आपके बच्चों की, वो भी बढ़ेगी। आपके बच्चे सही समय पर सही डिसीजन ले पाएंगे, बुद्धिमान बनेंगे और दिमाग भी शार्प होगा। गायत्री मंत्र बहुत ही प्रभावशाली है। अभी तो एम्स के डॉक्टरों ने भी सिद्ध कर दिया है कि गायत्री मंत्र पाठ करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। तो दोस्तों, उम्मीद है आप इस वीडियो को देखकर लाभ जरूर उठाएंगे। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।